नमस्कार दोस्तों, तो आज हम जानने वाले हैं tna ke kary। तो चलिए दोस्तों, आज के इस मज़ेदार लेक्चर में हम जो जानेंगे वो बहुत बेहतर होगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस मज़ेदार लेक्चर को हम देखते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, हम थोड़ी सी पेन की कलर चेंज कर ले रहे हैं, इसके बाद हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। दोस्तों आज हम क्या सीखने वाले हैं, tna ke kary। तो दोस्तों सबसे पहले समझें कि तना क्या होता है और इसके बाद हम समझेंगे कि कार्य क्या होता है। तो चलिए दोस्तों, हम इसको चित्र के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करते हैं और आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए हम चित्र आपके सामने लगा दे रहे हैं। दोस्तों आपके सामने यह जो चित्र दिख रहा है, इसको जरा गौर कीजिए, इसको जरा गौर कीजिए और थोड़ी सी छोटा कर ले रहे हैं ताकि आपको बेहतर दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको ये जो दिख रहा है ये कैसा दिख रहा है? क्या आपको ये अच्छा दिख रहा है? दिख रहा है दोस्त? दिख रहा है तो जल्दी बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको ये सब दिख रहा है। तो चलिए अब इसके बारे में हम कुछ जानकारियाँ ले लेते हैं कि यह जो है क्या क्या है। ठीक है, तो इसको हम थोड़ी सी क्या कर लेते हैं कि दूसरा मॉडल में इसको हम देखिए दोस्तों, अब मैं आपको चित्र के माध्यम से बताने का प्रयास करता हूँ। यह जो हरा है ना दोस्तों, यह पत्ती है। क्लियर, इतना तो आपको आता ही होगा। और दोस्तों यह जो आपको दिख रहा है यह आपको फूल है। क्लियर। और दोस्तों यहाँ पर जो लगा हुआ है यानी दोस्तों फल है। क्लियर दोस्तों। और ये जो ये सब आपको जो दिख रहा है दोस्तों, ये सब जितने भी आपको दिख रहे हैं लाल लाल, ये सब आपको जितने भी दिख रहे हैं दोस्तों, ये आपको क्या है, ये सब आपको क्या है दोस्तों, यही तो है तना, यही तो है तना दोस्तों। आपको तना समझ में आया कि नहीं आया? यानी दोस्तों ये क्या है, आपको इतने ये सब जितने भी लाल लाल दिख रहे हैं ये सब आपके क्या है, तने हैं। तो तना का जो परिभाषा होगा क्या हो जाएगा, तो चलिए हम इसको थोड़ी सी साइड में कर लेते हैं और इसके बाद थोड़ी थोड़ी सी इसको साइड में कर लेते हैं और इसके बाद हम आपको कुछ बताने का प्रयास करते हैं। तो चलिए थोड़ी सी इसको हम साफ भी कर लेंगे तो अच्छा होगा। तो चलिए हम इसको साफ कर लेते हैं ना, हम्म, ज़्यादा ही साफ हो जा रहा है ना, तो चलिए इसको साफ कर ले रहे हैं।
दोस्तों आपको तना तो समझ में आ गया कि, कि तना जो है क्या है। तो तना के हम देख लेते हैं अब जो है परिभाषा क्या होता है। तो मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि तना जो होता है ना, पौधा का दोस्तों मजबूत भाग होता है। तना जो होता है वो पौधा का मजबूत भाग होता है, जहाँ से क्या होते हैं कि पुष्प और दोस्तों थोड़ी सी पेन के कलर चेंज कर लें, पुष्प और दोस्तों फल एवं पत्तियां निकलती है। तो इसका जो आपका जो तना का जो दोस्तों परिभाषा है कुछ इस प्रकार से है। देखिए हम क्या जानने वाले हैं तना। तो तना के जो परिभाषा है दोस्तों आपके सामने ये रही। तना का जो परिभाषा है आपके सामने ये रही। ये है आपकी तना का परिभाषा। तो चित्र को हम सामने रखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। थोड़ी सी इसको बड़ी कर ले रहे हैं ना। चलिए ये आपको दिख रहा होगा दोस्तों, यह जो आपको है ना पेन की कॉलर चेंज, दोस्तों यह जो है आपको क्या है, यह जो आपको है यह दोस्तों आपको तना है। तो तना का दोस्तों परिभाषा है कि तना जो होता है, तना जो होता है पौधे की सबसे दृढ़ भाग होता है, यानी दोस्तों मजबूत भाग होता है। तना जो होता है दोस्तों पौधा का दृढ़ भाग होता है, यानी दोस्तों मजबूत भाग होता है। यह जो है ना दोस्तों यह मजबूत भाग होता है, क्लियर। और इससे शाखाएं, यानी दोस्तों शाखाएं कहने का मतलब डहंगी, डहंगी समझ रहे हैं दोस्तों, यानी दोस्तों डहंगी आप समझ रहे होंगे कि दोस्तों पेड़ पौधे में आप डहंगी देखे ही होंगे। तो दोस्तों इससे क्या होते हैं कि शाखाएं, पत्ते, ये आपको दिख रहे हैं हरे जो हैं ये आपको पत्ते हैं। तो पत्ते, फूल और फल उत्पन्न होते हैं, तो उसको हम कहते हैं दोस्तों तना। और पेड़ का अब या दोस्तों हम ये भी कह सकते हैं कि पेड़ का जमीन के ऊपर का मोटा भाग जो होता है, जमीन के दोस्तों ऊपर का ये जो मोटा भाग है जहाँ से शाखाएं निकलती है, यानी दोस्तों जहाँ से आपको डाली निकलती है, समझे दोस्तों, यानी जहाँ से क्या निकलते हैं, डाली निकलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं दोस्तों क्या, शाखा। तो इसे हम दोस्तों स्तंभ भी कहते हैं, इसे हम स्तंभ भी कहते हैं। तो आपको तना समझ में आया या नहीं आया, जल्दी से वीडियो के कमेंट में बताइएगा। और चलिए दोस्तों इसको हम तना तो समझ गए कि जो होता है पौधा, पौधा के सबसे मजबूत भाग को क्या बोलते हैं हम, तना बोलते हैं। आपको क्लियर हुआ कि तना किसको कहते हैं दोस्तों, पौधा के मजबूत भाग को क्या बोलते हैं, यह जो आपको दिख रहा है इसी को बोलते हैं हम तना, क्लियर। अब दोस्तों इसका हम कार्य देख लेते हैं कि इसका जो कार्य है किस प्रकार से है, इसका जो कार्य है किस प्रकार से है। तो चलिए इसका हम कार्य देख लेते हैं कि क्या है।
तो दोस्तों जो पहला कार्य है ना, पहला जो कार्य है, यह शाखाएं, पत्तियां एवं पुष्प फलों का जन्म देती है। जी हाँ दोस्तों, जो तना होती है वह शाखाएं, पत्तियां एवं पुष्प का एवं फूलों का जन्म देती है। कहने का मतलब है दोस्तों, आपके सामने जो भाई अभी हम चित्र लगाए हैं, यह जो आपको चित्र में क्या दिख रहा है, इस चित्र में आपको दिख रहा है कि तना से दोस्तों आपको ये देखिए पत्ती भी निकले हैं, पत्ती भी निकले हैं और दोस्तों यहाँ देखिए फूल भी निकले हैं, यहाँ दोस्तों शाखाएं भी निकले हैं। तो दोस्तों आपको इतना तो आया, जी हाँ, इतना तो आया या नहीं आया, जल्दी से बतलाइए। तो दोस्तों अब देख लेते हैं, यह जो ये यह जो था दोस्तों आपको क्या था, यह था अभी हमने अभी क्या बताया कि इस जो है तना का कार्य जो पहला है वह कार्य क्या है कि यह शाखाएं एवं पत्तियां एवं पुष्प एवं फलों का जन्म देती है। इतना आया या नहीं आया? तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरा जो इसका कार्य है वह क्या है। तो आप चाहे तो साथ ही साथ वीडियो के रोक कर आप परिभाषा लिख सकते हैं, मुझे कोई त्रुटि नहीं है। तो चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि अगला जो है क्या है। अगला है दोस्तों, यह जल, खनिज लवण एवं खाद्य पदार्थों को पूरे भागों में ले जाना इसका जो है ना कार्य है। दोस्तों आप जल समझ रहे हैं, जल और खनिज लवण जो है ना दोस्तों आपके पोषक तत्व है, जो कि पेड़ पौधे एवं जंतुओं में जैसे हम लोग में होना जरूरी है। तो जल एवं खनिज लवण को दोस्तों खाद्य पदार्थ के रूप में दोस्तों पूरे भागों में ले जाती है, जैसे आपको चित्र के माध्यम से अब समझाने का प्रयास करते हैं। यह जो दोस्तों आपको चित्र दिख रहा है, यह दोस्तों चित्र में दोस्तों यह जो है आपका भूमि है और भूमि के अंदर जो दोस्तों ये सब जो है आपको क्या है, जड़ है। तो जड़ है दोस्तों, तो यही जो जड़ है ना आपको क्या करते हैं कि भूमि से दोस्तों जल एवं क्या करते हैं खनिज लवण ना ये पूरे भागों में, जैसे ये पूरे भागों में मतलब भेजा भेज देते हैं, ये इनका जो है ना कार्य है। समझे दोस्तों, इतना आपको आया कि नहीं आया। जो तना का जो कार्य होता है पूरे अपने जो जितने भी इनका जो भाग होता है पूरे भागों में भेजाना जल एवं खनिज लवण। तो अगर आपको से किसी ने पूछ दिए कि जल सॉरी जल एवं खनिज लवण क्या है, तो आपको बता देने कि जल एवं खनिज लवण जो है आपको पोषक तत्व है। क्लियर, आपको आया या नहीं आया, ठीक है। तो इसका दूसरा कार्य है, तो दूसरा कार्य आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखते हैं दोस्तों कि अब हम आगे क्या सीखने वाले हैं। तो अगला जो होगा आपको, अगला है दोस्तों पोषण। यह जो है पोषण प्रदान करती है। जी हाँ दोस्तों, तना जो होती है ना यह पौधों को दोस्तों पेड़ों को मतलब क्या करती है, पोषण प्रदान करती है। यानी दोस्तों पोषण कहने का मतलब होता है यानी दोस्तों भोजन, समझ रहे, यानी वही समझ लीजिए कि भोजन प्रदान करती है। जी हाँ दोस्तों, तना जो होती है, तना हम आपको अभी क्या दिखाएं, यह जो तना जो होती है दोस्तों, यह जो तना है आपको क्या करती है, भोजन प्रदान करती है। यह जो तना है ना यह भोजन प्रदान करती है।
यह तना जो है क्या करती है, भोजन प्रदान करती है। आपको आया कि नहीं आया? ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों अगला जो इसका क्या है कार्य देख ही लेते हैं। तो थोड़ी सी इसको साफ कर लेंगे तो बेहतर होगा। तो चलिए दोस्तों अगला जो कार्य है आप लिखते चलिए साथ ही साथ। आगे है दोस्तों, यह भोजन का संचयन करती है। जी हाँ दोस्तों, यह जो है भोजन का संचयन करती है, यानी दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि भोजन का संचयन। तो चलिए हम चित्र के माध्यम से समझते हैं। तो आपके सामने जो चित्र दिख रहा है दोस्तों, यह आपको क्या है, तना है। मैं आपको बार-बार चित्र इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको माइंड में फिट हो जाए, ये नहीं कहना होगा कि pappu sir जो हैं आपको गलत और अच्छे नहीं बताए। तो चलिए आपके सामने यह जो चित्र है दोस्तों, यह क्या है, तना का है। तो दोस्तों तना का है तो यहाँ भोजन का संचयन यानी दोस्तों भोजन का जमा, संचयन का मतलब होता है दोस्तों, संचय का मतलब होता है आपको भोजन का जमा होना। क्लियर दोस्तों? तो संचय का मतलब आप समझ गए हैं कि यह कार्य क्या करती है, भोजन का संचयन भी करती है। तना जो होती है भोजन को संचय करती है, यानी दोस्तों भोजन को किसी जगह क्या करती है, एकत्रित यानी जमा करती है। इतना आपको आया या नहीं आया? तो चलिए अब अगला जो है देख लेते हैं कि अगला क्या है। अगला है दोस्तों प्रकाश संश्लेषण। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण कहने का मतलब सूर्य जो है ना, उसके दोस्तों प्रकाश जो आती है उसका उपयोग करना। दोस्तों संश्लेषण का मतलब होता है जो चीज़ मतलब उपयोग, जैसे पौधा जो है, पेड़ पौधा जो प्रकाश संश्लेषी होती है, यानी हम ये कह सकते हैं कि पौधा जो होती है प्रकाश संश्लेषी होती है। तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषी सुरक्षा एवं सहारा प्रदान करने का भी ये कार्य करती है। तना जो होता है दोस्तों भोजन जिससे बनाते हैं तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण के लिए एवं दोस्तों सुरक्षा प्रदान करने के लिए भी यह कार्य करती है। तना जो होती है दोस्तों आपको क्या करती है, आपको करती है प्रकाश संश्लेषण में भी, भोजन बनाने में भी कार्य करती है, और दोस्तों क्या करती है कि यह सुरक्षा भी प्रदान करती है। यह जो है ना दोस्तों, यह जो है आपको सुरक्षा भी प्रदान करती है। तो आपको इतना आया कि नहीं आया हमको वीडियो के कमेंट में बताइएगा, तब मैं जानूंगा कि दोस्तों आपको कुछ आया। तो चलिए दोस्तों अब हम आज के इस शानदार लेक्चर को यहीं पे समाप्त करते हैं। और दोस्तों अगर आप लिखना चाहते हैं तो हम धीरे-धीरे ऊपर से नीचे कर दे रहे हैं और आप धीरे-धीरे लिख लीजिए। तो आप चाहे तो धीरे-धीरे लिख सकते हैं। चलिए हम धीरे-धीरे ऊपर से नीचे कर रहे हैं।
चलिए अब यहाँ से हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों तना से, तो तना का जो परिभाषा है कुछ आपको इस प्रकार है। आप चाहे तो फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने कॉपी में नोट कीजिए, क्योंकि एक बूंद बूंद ही तालाब भरती है। चलिए तो अब देख लेते हैं आगे। आगे दोस्तों यह कार्य है, कार्य आप चाहे तो लिख सकते हैं, ठीक है। तो कार्य आपका इस प्रकार है, ठीक है। पहला कार्य यह है दोस्तों, और दूसरा कार्य यहाँ है। यह क्या है, दूसरा कार्य है, ठीक है, लिख लिए। चलिए दोस्तों अगला क्या है, तीसरा कार्य ये रही, तीसरा कार्य ये है। आगे है दोस्तों चौथा कार्य ये। अगला है दोस्तों पांचवा कार्य ये है। तो आपको इतना आया कि नहीं आया दोस्तों हमको जल्दी से बतलाइएगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस लेक्चर में इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय बाय। क्लियर दोस्तों? तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं।